नमस्कार, मैं ashok kumar pandey और स्वागत है आपका टीसीएच पर। मोदी जी गए BRICS की मीटिंग में और BRICS की मीटिंग से लौटे। बाकी दुनिया के जो अखबार हैं, बाकी दुनिया के जो चैनल हैं, वो डिस्कस कर रहे हैं कि इससे क्या फायदा हुआ, दुनिया के ऊपर क्या असर पड़ेगा, क्या-क्या होगा, बाकी सारा कुछ कर रहे हैं। हमारे गोदी मीडिया के चैनल क्या कर रहे हैं, उसका सबसे मजेदार एग्जाम्पल था सुधीर चौधरी के प्रोग्राम का ये ट्वीट जो कल दिन भर और आज भी twitter पर वायरल हो रहा है।
आप ये दो तस्वीरें देखिए जिनसे आप भारत और चीन की मौजूदा स्थिति को समझ सकते हैं। एक तस्वीर है 74 वर्ष के प्रधानमंत्री Modi की, जो पूरे उत्साह के साथ बिना किसी सहारे के तेजी से अपने विमान की सीढ़ियों से नीचे उतर रहे हैं, और दूसरी तस्वीर उनसे 3 साल छोटे 71 वर्ष के चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग की है, जिन्हें अपने विमान से नीचे उतरने के लिए सीढ़ियों पर लगे हैंडल्स का सहारा लेना पड़ रहा है। धीरे-धीरे वो नीचे उतर रहे हैं और इन दोनों तस्वीरों में आज आपको भारत और चीन की मौजूदा स्थिति भी नजर आएगी। जरा देखिए।
इसमें वहां पहुँचने पर फ्लाइट से कैसे उतर रहे हैं narendra modi जी और फ्लाइट से कैसे उतर रहे हैं चीन के राष्ट्रपति, इसका कंपैरिजन किया गया है। और सोचिए, मूर्खता की कोई हद नहीं है हमारे गोदी मीडिया की। वो ये दिखा रहा है कि 74 साल के मोदी जी तो बिना रेलिंग पकड़े बिल्कुल चल रहे हैं, लेकिन चाइना के 71 साल के जो राष्ट्रपति हैं वो रेलिंग पकड़ के चल रहे हैं। और इससे निष्कर्ष क्या निकाल रहा है कि मोदी जी बेहद मजबूत हैं और चाइना कमजोर है। आगे निष्कर्ष क्या निकाल रहा है कि चाइना की हालत खराब है और भारत की हालत बहुत शानदार है। मतलब यह कहना है कि मोदी जी और शी जिनपिंग के चलने का जो अंदाज है उससे उनके देशों के हालात की व्याख्या हो जाती है। आप जरा सोच के देखिए कि भारत और चीन के बीच में अगर कोई तुलना करनी हो तो कोई डेटा नहीं चाहिए। अपने विदेश मंत्री जयशंकर जी का वो बयान देख लीजिए जिसमें वो कहते हैं कि चाइना हमसे बड़ी इकॉनमी है, हम उससे कैसे टकराएँगे। दुनिया के दूसरे नंबर की बड़ी इकॉनमी है चाइना की। और अपने देश का सम्मान कीजिए, अपने देश से प्यार कीजिए, अपने देश के प्रधानमंत्री की इज्जत कीजिए, लेकिन ये इज्जत रेलिंग पकड़ के चलने या रेलिंग ना पकड़ के चलने से तय नहीं हो जाती है। भारत और चीन के बीच में मुझे नहीं लगता कभी युद्ध होगा, और अगर कभी युद्ध हुआ भी तो कम से कम दोनों राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के बीच में कुश्ती नहीं होगी। अब अगर ऐसे देखना है तो जरा जो बाइडेन को देख लीजिए, अमेरिका का राष्ट्रपति है, उसके ऊपर आरोप लगते हैं कि उसकी दिमागी हालत ठीक नहीं है। एक कार्यक्रम के अंदर अपनी पत्नी की जगह किसी और महिला के पास पहुँच गए वो और उससे ऐसे बात करने लगे जैसे वो उनकी पत्नी हो। कहा जाता है कि उनका दिमाग ठीक से काम नहीं कर रहा है और इसी वजह से उनको दूसरी बार चुनाव लड़ने के लिए नहीं उतारा गया, कमला हैरिस को उतारा गया। 5 साल से वो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, तो क्या उनके दुबले पतले कमजोर होने या दिमागी तौर पर उतने दुरुस्त ना होने से अमेरिका कमजोर हो गया और किसी की औकात है जो अमेरिका के ऊपर आक्रमण कर देगा तुरंत तुरंत?
ये सब जो बेवकूफाना बातें होती हैं, ये दरअसल BRICS जैसी समिट की जो सीरियसनेस है उससे जो कुछ निकल के आया है उसके ऊपर पर्दा डालने के लिए होती है। अब इसका उल्टा क्या होता है, आप देखिए मोदी जी और यूएई के जो सुल्तान हैं, शेख हैं, उनकी एक तस्वीर वायरल हुई, हाथ में हाथ लिए, किसी ने कविता लिख दी, किसी ने शेर लिख दिया। स्मिता प्रकाश जी को बहुत बुरा लगा और स्मिता प्रकाश जी कहती हैं कि आप किसका मजाक उड़ा रहे हैं। अरे ये मजाक उड़ाने उड़वाने का पूरा कल्चर आप ही लोगों ने तो शुरू किया है, आप ही का गोदी मीडिया है। अगर ऐसी तस्वीर राहुल गांधी के साथ किसी की आ गई होती तो उस पर आप प्राइम टाइम करा देती। तो अपने देश में पूरी की पूरी विदेश नीति जो है वो मजाक उड़ाने का खेल बन चुकी है और गोदी मीडिया की इसके अंदर जो भूमिका है वो इतनी इंपॉर्टेंट है कि गोदी मीडिया का मजाक उड़ाना अब बेहद जरूरी है। ये बताना बेहद जरूरी है कि ये पूरी की पूरी गोदी मीडिया मूर्खों से भरी हुई है, जिसके पास सीरियस रिपोर्टिंग करने का कोई टाइम नहीं है, सीरियस रिपोर्टिंग करने की इनकी औकात भी नहीं बची है। अब तस्वीरों और वीडियो और बेवकूफियों के सहारे इनका सारा का सारा काम चल रहा है। देखिए, BRICS summit जो है वो एक बेहद इंपॉर्टेंट समिट है और खास तौर पर इस दौर में, क्योंकि एक तरफ अमेरिका है, इजराइल है, कनाडा है, यूरोप के देश हैं, फाइव आई जिनको अमेरिका कहता है, अमेरिका हो गया, कनाडा हो गया, ब्रिटेन हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, ये सब जो फाइव आईज हैं उनकी न्यूजीलैंड भी उसमें आता है, और यूरोप की कंट्रीज हैं जिनका सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद से पूरी दुनिया पर दबदबा बना हुआ है। सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद से पूरी दुनिया पर इन्होंने अपना फाइनेंशियल और अपना हथियार से और बाकी सब दबदबा बनाया हुआ है। और खास तौर पे नाइनटीन नाइंटीज़ में जब सोवियत संघ बिखर जाता है तो पूरी दुनिया यूनिपोलर हो जाती है। ये कह लीजिए कि अगर पूरी दुनिया एक गांव है, ग्लोबल विलेज है, तो उस विलेज का जो सरपंच है वो अमेरिका बनकर बैठ जाता है और जो उसके पंच हैं वो बनते हैं यूरोप के देश, कनाडा और इस तरह के अमेरिका के पिछलग्गू देश। उनके खिलाफ अगर आप देखेंगे तो BRICS एक बेहद जरूरी और बेहद मजबूत मंच बन के उभरा है। और यहां जब BRICS की बात हो रही है तो इतना तो आप भी जानते हैं कि BRICS कोई आज नहीं बना है। 2006 में यह बना था और 2009 में इसकी पहली प्रॉपर मीटिंग हुई थी। अब मैं कहूंगा 2009 में जो हमारे प्रधानमंत्री थे वो मनमोहन सिंह जी थे, तो बहुत सारे लोगों को बुरा लग जाएगा, उनका तो मानना है कि 2014 के बाद देश आजाद हुआ है। लेकिन BRICS में जो हमारी हिस्सेदारी हुई, BRICS के जो हम संस्थापक सदस्य बने, वो सारा कुछ आदरणीय मनमोहन सिंह के जमाने का है। और देखिए क्या होता है, प्रधानमंत्री बदलते रहते हैं, नीतियां नहीं बदलती हैं।
मोदी जी कहीं भी जाते हैं उनको इज्जत मिलती है, निश्चित रूप से इज्जत मिलती है। मनमोहन सिंह को इज्जत मिलती थी, राजीव गांधी को इज्जत मिलती थी। ये इज्जत किसी एक व्यक्ति को नहीं मिलती है, ये इज्जत इसलिए मिलती है क्योंकि आप भारत जैसे देश के प्रधानमंत्री हैं जिसके पास एक शानदार मार्केट है और जिसकी अपनी एक डेमोक्रेटिक परंपरा है, डेमोक्रेसी है, दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी माना जाता है। और यहां पर कम से कम पिछले 70-80 सालों में आजाद होने के बाद कभी आर्मी वगैरह का शासन और इस तरह की बात नहीं आई। इसकी अपनी एक इज्जत है और मार्केट की अपनी एक इज्जत है। और इसके वजह से जो भी भारत का प्रधानमंत्री होगा, चाहे वो मनमोहन सिंह हो, चाहे narendra modi हो या कल को कोई और आ जाए, उसको दुनिया में इज्जत मिलेगी। आखिर आप सोचिए, यही अमेरिका है जो मोदी जी को वीजा नहीं दे रहा था, लेकिन जब वो भारत के प्रधानमंत्री बन जाते हैं तो पूरे सम्मान से उनको बुलाता है, राजकीय सम्मान पे ठहराता है, क्योंकि जिस कुर्सी पर आप बैठे हैं उस कुर्सी का वजन बहुत ज्यादा है। तो ये BRICS की जो समिट थी जिसमें रशिया, चाइना, इंडिया, ब्राजील और इस तरह की कंट्रीज थी, ये आप समझिए कि दुनिया में एक ऐसा गुट बनाने की कोशिश है जो अमेरिका के खिलाफ हो। और 2009 के बाद लगातार BRICS बढ़ता गया है। अगर इस बार के BRICS की मीटिंग देखें तो मेरे लिए उसके दो बड़े हाईलाइट हैं। पहला हाईलाइट तो यह है कि इंडिया और चाइना के बीच में सीधी बातचीत, जिसको हम द्विपक्षीय बातचीत करते हैं, दोनों पक्ष आमने सामने बैठकर जो बातचीत करते हैं, वो बातचीत शुरू हुई। लंबे समय से चाइना से हमारी बातचीत बंद थी। अगर आप लोगों को याद होगा तो 2022 में जो BRICS की मीटिंग होनी थी वो होनी थी बीजिंग में, चाइना में। लद्दाख को लेकर उसी समय काफी विवाद बढ़ा हुआ था। narendra modi और भारत ने वहां पर BRICS की मीटिंग में हिस्सा लेने से इंकार कर दिया और फाइनली ये जो BRICS की मीटिंग हुई थी वो ऑनलाइन मीटिंग हुई थी। उस समय तनाव बहुत ज्यादा था और उस तनाव से बाहर निकलने का रास्ता पिछले 3-4 साल में कुछ खास समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन इस बार जो मीटिंग हुई है उसमें बहुत सीधी बातचीत हुई है और उम्मीद ये किया जाना चाहिए कि सीमा पर जो तमाम सारा तमाशा चल रहा है, चाइनीज जो लगातार हिंदुस्तान की एरिया में दखल कर रहे हैं, उस पर कुछ सीरियस बातचीत हुई होगी। लड़ी और झालर के बहिष्कार और टिकटॉक के बहिष्कार से आगे की बात हुई होगी और भारत और चीन के बीच में रिश्ते मजबूत करने की बात हुई होगी, क्योंकि भक्त लोग यहां पर जितना भी बैठ के चाइना का मजाक उड़ाते रहें, हकीकत यह है कि दुनिया में चाइना एक बेहद महत्वपूर्ण ताकत बन के उभरा है। हमारे अड़ोस पड़ोस के जितने देश हैं, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे श्रीलंका हो, चाहे भूटान हो, चाहे नेपाल हो, चाहे बांग्लादेश हो, ये सारे जो मुल्क हैं ये सब के सब चाइना के साथ काफी अच्छे रिश्ते में जा चुके हैं। और ऐसे में चाइना और पाकिस्तान को एक साथ अपना दुश्मन बनाना ये बेवकूफी होगी। चाइना के साथ एक अच्छा रिश्ता बनाकर रखना हमेशा बेहतर होगा। मुझे उम्मीद है कि ये जो बातचीत हुई है उससे इस दिशा में आगे बढ़ा जाएगा। दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात आई है वो बात आई है डॉलर एक्सचेंज पर जो सवाल उठाया गया है, दुनिया में जितना भी ट्रेड होता है, एक जमाने में गोल्ड एक्सचेंज होता था, यानी कि आप अगर कोई सामान भेज रहे हैं और अगला कोई सामान खरीद रहा है तो जो भेजने और खरीदने की जो कीमतें हैं वो गोल्ड के टर्म में तय होंगी। मान लीजिए हमने 100 किलो अनाज भेजा तो 100 किलो गोल्ड के हिसाब से उसकी कीमत होगी और अगला देश वही कीमत अदा करेगा। ये गोल्ड एक्सचेंज का मामला था। गोल्ड एक्सचेंज का मामला चेंज होता है और आता है डॉलर एक्सचेंज का, और डॉलर दुनिया की सबसे मजबूत जो है वो करेंसी बन जाती है। हर दुनिया के देश को डॉलर रखना पड़ता है। अब खेल यह है कि अमेरिका ने सैंक्शंस लगाए हैं ईरान के ऊपर, अमेरिका ने सैंक्शंस लगाए हुए हैं रशिया के ऊपर, और सैंक्शंस के चलते इनको डॉलर मिलता नहीं है, तो ट्रेड में आती है प्रॉब्लम। तो अब अमेरिका के हाथ में यह है कि जहां चाहे वहां ट्रेड पर प्रतिबंध लगा दे, सैंक्शन कर दे और उसके पास डॉलर की अपने आप कमी हो जाएगी, उस देश की इकॉनमी तबाह होने लगेगी। इसका अल्टरनेटिव, ये सारा का सारा इसीलिए जो लेन देन होता है वो स्विफ्ट सिस्टम में होता है, जो करेंसीज को ऑटोमेटिकली डॉलर में कन्वर्ट करके यहां से वहां भेजता है। इसके बनिस्बत या इसके बरक्स जो है रशिया और अब इंडिया ने भी साथ में मिलकर, चाइना भी उसमें शामिल है, जो प्रपोजल रखा है कि स्विफ्ट की जगह BRICS का अपना एक एक्सचेंज सिस्टम डेवलप किया जाए और एक कॉमन करेंसी या एक नई करेंसी BRICS की बनाई जाए जिसमें जो मुल्क चाहे वो एक्सचेंज कर सकें। अब यह बात अमेरिका पर कैसे असर डालेगी, इसके लिए बहुत डिटेल इकोनॉमिक्स सुनने की जगह आप बस इतना समझ लीजिए कि डोनाल्ड ट्रंप का बयान आया था कि अगर डी डॉलराइजेशन होता है, अगर कोई कंट्री डी डॉलराइजेशन करती है, मतलब डॉलर के अलावा किसी और मुद्रा में एक्सचेंज करने की बात करती है, तो अमेरिका उसके ऊपर 100% ट्रेड टैक्स लगा देगा। आप समझ सकते हैं कि अमेरिका को यह कितना बड़ा डर है कि अगर डी डॉलराइजेशन हो गया तो पहले से ही कर्ज में डूबी हुई अमेरिका की जो इकॉनमी है उसको बर्बाद होने में टाइम नहीं लगेगा। तीसरा इसमें एक और इंपॉर्टेंट फैक्टर था, वो था टर्की का इसमें शामिल होना। टर्की आप जानते हैं कि इकलौती उस एरिया की, खाड़ी की इकलौती कंट्री है जो नाटो में शामिल है। अब नाटो यानी समझ लीजिए अमेरिका का संगठन, और नाटो और BRICS बिल्कुल आमने सामने खड़े हैं। आर्दोगा जिस तरह से गए हैं वहां पर और जिस तरह से उन्होंने शिरकत की है BRICS के सम्मेलन में, वो अमेरिका के सामने एक बड़ा सवाल यह खड़ा कर देती है कि कहीं ऐसा ना हो कि यूरोप और दीगर इलाकों के जो मुल्क हैं, जो अमेरिका के करीब हैं, जो नाटो के मेंबर हैं, वो भी BRICS में जाना शुरू कर दें। वैसे ही दुनिया की आधी से ज्यादा आबादी वाले इलाके जो हैं वो BRICS के अंदर या तो शामिल हो चुके हैं या उनकी एप्लीकेशन लगी हुई है या उनको उसमें इनवाइट किया गया। आप देखिए कि यूएई के जो चीफ हैं वो वहां पर, यूएई के जो शाह हैं वो वहां पे गए हुए थे। हालांकि सऊदी अरबिया के जो प्रिंस हैं, क्राउन प्रिंस हैं, उनको भी बुलाया गया था, लेकिन वो नहीं गए। उसकी जगह पर क्लिंटन गए हुए थे सऊदी अरबिया, वहाँ पर वो मिले क्लिंटन के साथ और वहाँ पर से तस्वीरें आई उनकी, वो वहाँ पर नहीं गए, लेकिन यूएई के जो शाह हैं वो वहाँ पर पहुँचे। आप देख रहे हैं अफ्रीकन कंट्रीज पहुँच रही हैं, एशियन कंट्रीज पहुँच रही हैं, यूरोपियन कंट्रीज अभी नहीं हैं। अगर यूरोपियन कंट्रीज भी BRICS में आती हैं तो इसका सीधा मामला है कि अमेरिका की जो यूनिपोलैरिटी है, अमेरिका की जो बादशाहत है, वो बादशाहत खतरे में पड़ जाएगी। और इस समय यह इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि हम एक ऐसी आग पर बैठे हुए हैं, ज्वालामुखी के एक ऐसे दहाने पे बैठे हुए हैं जहाँ कम से कम दो जगह ऐसी जंगें चल रही हैं जो किसी भी दिन एक वर्ल्ड वार में कन्वर्ट हो सकती हैं। एक तो खाड़ी के अंदर इजराइल, ईरान, लेबनान, फलस्तीन की लड़ाई और दूसरा यूक्रेन और रशिया की लड़ाई, जिसमें यूक्रेन की तरफ से अमेरिका है और लगातार कोशिश ये हो रही है कि यूक्रेन को नाटो में शामिल कर लिया जाए। यूक्रेन चाहता भी है नाटो में शामिल हो जाए ताकि जितने नाटो मुल्क हैं वो सारे के सारे यूक्रेन की जगह, यूक्रेन के साथ जो है वो रशिया पे आक्रमण कर दें। और रशिया ने बहुत साफ कहा हुआ है कि अगर ऐसा होता है तो फिर ये थर्ड वर्ल्ड वार में बदल जाएगा। जो भी कंट्रीज यूक्रेन की मदद करेंगी हम उनके ऊपर हमला करेंगे। चाइना का आप जानते ही हैं, नॉर्थ कोरिया अपनी सेना भेज चुका है रशिया के अंदर, तो पूरा माहौल जो है दो जगह बिगड़ा हुआ है। एक जरा सी बात में थर्ड वर्ल्ड वार शुरू हो सकता है, इसीलिए ये मीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप देखिए इस मीटिंग में, इस मीटिंग में साफ-साफ यह कहा गया कि इजराइल जेनोसाइड कर रहा है और गजा के अंदर तुरंत शांति होनी चाहिए, सीज फायर होना चाहिए। अब जब यह बयान आया तो मेरे दिमाग में यह आया, बल्कि बहुतों के दिमाग में यह आया होगा कि भारत की पोजीशन क्या है, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले क्वाड की मीटिंग में narendra modi गए थे, अब BRICS की मीटिंग में चले गए, उसके पहले यूक्रेन भी चले गए थे, उससे भी मिलके आ गए थे। इजराइल के साथ बहुत अच्छे रिश्ते बताते हैं हमारे मोदी जी, और यहां तक कि वहां पर जब यूएन पे हमला हुआ था, 128 देशों ने लेटर निकाला था, भारत ने उसमें शामिल होने से मना कर दिया था। और यहां BRICS के आप फाउंडर मेंबर हैं, वहां से बयान जारी हो रहा है इजराइल जेनोसाइड कर रहा है। तो आप यहां वाली बात के साथ हैं या वहां वाली बात के साथ हैं, यह समझना मुश्किल है। दरअसल भारत की जो गुट निरपेक्ष की नीति रही है वो दोनों गुटों से बराबर दूरी की रही है, लेकिन अभी यह नीति ऐसा हो गया है कि दोनों गुटों से बराबर नजदीकी की कोशिश की जा रही है। आप अमेरिका के साथ भी बहुत नजदीकी दिखाते हैं। अमेरिका क्या करता है, जब आप BRICS में आने वाले होते हैं उसके ठीक पहले आपके जो एनएसए के चीफ हैं उनका नाम ला देता है, आपका नाम ला देता है, पूरे देश की जो हमारे एजेंसीज हैं उनको यूज करता है, वहां पर समन भेजता है और सीधे-सीधे इंडिया के ऊपर आरोप लगाता है कि उसने हायर किया था एक गुंडे को, एक मर्सनरी को, ताकि वहां पर एक सिख की हत्या की जा सके। और कनाडा ने भी उसके पहले ही सारा तमाशा कर दिया। ये सारा तमाशा जो है BRICS के पहले हुआ है और कनाडा बिना अमेरिका के कहे तो ऐसा करेगा नहीं।
तो ये जो है सबसे नजदीक रहने का, ये विदेश नीति कितनी सफल होगी मैं नहीं जानता हूं, लेकिन इसका एक बड़ा खतरा यह है कि आपके ऊपर कोई भरोसा नहीं करेगा। अमेरिका आपके ऊपर भरोसा नहीं करेगा क्योंकि आप रूस और चाइना के साथ बैठे हुए हैं। रूस और चाइना आपके ऊपर भरोसा नहीं करेंगे क्योंकि आप जाकर यूक्रेन के राष्ट्रपति से मिलके आते हैं, वहां जाकर दुख व्यक्त करके आते हैं, आंसू बहा के आते हैं। अगल बगल जो पड़ोसी हैं उनसे हमारा कोई भरोसा है नहीं। तो कुल मिला जुलाकर ये जो विदेश नीति है, ये कंफ्यूजन की विदेश नीति ज्यादा नजर आती है। इसमें आप ना इधर के हैं, जबकि BRICS में भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन है, आप फाउंडर मेंबर हैं, मनमोहन सिंह के जमाने में फाउंड हुई थी, फाउंडर मेंबर हैं, संस्थापक सदस्य हैं आपके। BRICS जो वर्ड है उसमें आई इंडिया के लिए आता है, और वहीं आप क्वाड के भी बड़े इंपॉर्टेंट मेंबर हैं, आप जी ट्वेंटी भी करते हैं, अपने यहां सबको बुलाते हैं, आप अमेरिका से भी कुर्बत दिखाना चाहते हैं, आप रशिया से भी कुर्बत दिखाना चाहते हैं, आप इजराइल से भी कुर्बत दिखाना चाहते हैं, और इधर मिडिल ईस्ट की जो कंट्रीज हैं उनसे भी बड़ी कुर्बत दिखाना चाहते हैं, ईरान के साथ भी रिश्ते बनाना चाहते हैं। ये सारा कुछ एक साथ हो पाना मुश्किल है। आज दुनिया जिस तरह से दो हिस्सों में बटी है, आपको यह तय करना पड़ेगा कि आप किस हिस्से के साथ ज्यादा और किस हिस्से के साथ कम होंगे। ये वो सवाल है जो मोदी जी लेकर लौटे हैं, और अगर हमारे गोदी मीडिया में दम होता तो इस सवाल पे बात कर रही होती, रेलिंग पकड़ने और रेलिंग ना पकड़ने पर बात नहीं कर रही होती। वैसे भी मोदी जी जब जहाज से उतरते हैं तो उनकी आदत है हाथ हिलाना, हाथ जोड़ना वगैरह। शी जिनपिंग जैसे लोग ये काम नहीं करते हैं। और दूसरी बात कि हेल्थ किसी की भी थोड़ी बेहतर या थोड़ी बदतर हो सकती है, उससे देश की ताकत तय नहीं होती है। और आखिरी बात कि स्मिता प्रकाश जी लोगों को जब मोदी जी को ट्राल किया जाता है उस फोटो के लिए, शेख वाली फोटो के लिए, तो बुरा लगता है, लेकिन यह सवाल तो उठता ही है ना कि हिंदुस्तानी मुसलमानों को तो आप कहते हैं कि कपड़े देखकर पहचाना जा सकता है, हिंदुस्तान में तो आप कहते हैं कटेंगे तो बटेंगे, जैसे मुसलमान हिंदुओं को मारने के लिए तैयार बैठे हुए हैं। यहां आपके चाहने वाले दिन रात मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाते हैं, लेकिन जब वही सऊदी अरब का शेख होता है या, या फिर यूएई का शेख होता है या कहीं और का शेख होता है तो उससे आप ऐसी मोहब्बत जताते हैं जैसे वो आपका सगा भाई हो। गैरों पे करम अपनों पे सितम, ये कब तक चलेगा? अगर वो शेख आपको प्यारे हैं तो हिंदुस्तानी मुसलमानों से इतनी दिक्कत क्यों होती है? ये सवाल तो पूछा ही जाएगा। अब स्मिता प्रकाश जी को बुरा लगे तो लगे, इसमें क्या किया जा सकता है। आज के लिए इतना ही, बहुत शुक्रिया।